Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa और आज हम इस वीडियो में देखेंगे PHP pdo tutorial in one video in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस इतना बताना चाहूंगा कि आज मैं इस वीडियो में pdo के ऊपर जो कंप्लीट आपको बताने वाला हूँ, जो मैं कंप्लीट कोड यूज करने वाला हूँ गाइस, उसको मैंने ऑलरेडी अपने वेबसाइट thapatechnical.com पे पब्लिश कर दिया है। बाय चांस अगर आपको लगता है कि कहीं आपको डाउट आ रहा है कोड की, आपको you know need है, तो मैंने ऑलरेडी फ्री में अवेलेबल कर दिया गाइस, आप इसका यूज ले सकते हो। ऑलराइट, तो देखिए गाइस आज हम देखने वाले what is pdo. तो सबसे पहले गाइस ये जानना जरूरी है कि pdo क्या होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो गाइस ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है php.net, जहां पे सिंपली लिखा गया है कि pdo का फुल फॉर्म। सबसे पहले हमें फुल फॉर्म जानना जरूरी है and that is your PHP data objects. तो बेसिकली उप्स के कॉन्सेप्ट इसमें यूज हो रहे हैं बेसिकली, ठीक है। सो इसका फुल फॉर्म है PHP data objects. ये एक एक्सटेंशन है that defines a light weight, ये बहुत लाइट वेट है, consistent interface for accessing databases in PHP. PHP में गाइस डेटाबेस को एक्सेस या उसके साथ you know connectivity interact करने के लिए we need PDO. This is it. आपको pdo के बारे में इतना ही समझना है एंड अब रेस्ट सब कुछ मैंने अपने वेबसाइट पे पब्लिश कर दिया है। एंड I know guys आप देख सकते हो कि मैंने कंप्लीट PHP MySQL के ऊपर पूरा वीडियो सीरीज ही कंप्लीट कर दिया, जहां हमने फ्री गूगल एपीआई कैसे यूज कर सकते हैं, लॉगिन करने के लिए फॉरवर्ड पासवर्ड देखा, ईमेल रजिस्ट्रेशन देखा, मतलब ना जाने क्या कुछ नहीं देखा, रिमेंबर मी फंक्शनैलिटी सब हमने PHP and MySQL में देखा। ऑलराइट गाइस, तो अब बात यह आती है कि क्या मैं MySQL use करूं या pdo को यूज करूं। pdo जो आज हम देखने वाले हैं एंड MySQL जो गाइस जिसके ऊपर मैंने अनलिमिटेड वीडियो बना चुका है एंड I hope अब आपको MySQL के ऊपर कोई डाउट नहीं होना चाहिए, राइट। तो देखिए गाइस इसका सिंपल आंसर मैं बता देता हूं, आप दोनों में से किसी को भी यूज कर सकते हो, बट pdo के पास कुछ ऐसे मेजर एडवांटेजेस जो गाइस pdo को you know हटके बनाता है। एंड गाइस सबसे बड़ा एडवांटेज pdo use करने का ये है कि अगर आप MySQL के साथ काम करते हो you know तो आप देख सकते हो कि MySQL जो हम ये यूज कर रहे थे वो सिर्फ और सिर्फ MySQL database के साथ काम करता है। लेकिन वहीं अगर हम pdo use करते हैं जो आज हम करने वाले, वो 12 डिफरेंट डेटाबेस सिस्टम के साथ काम करता है। तो ये सबसे बड़ा डिफरेंस है कि MySQL जो हम ये यूज कर रहे हैं, आप देख सकते हो ये दो MySQL इसको हम बोलते हैं, जो हम ये यूज कर रहे हैं ना ये सिर्फ और सिर्फ MySQL database के साथ काम करता है। एंड वो आप देख सकते हो उसके लिए हमने गाइस XAMPP server में MySQL database को ऑन करके रखा हुआ है। लेकिन pdo के साथ आप 12 डिफरेंट डेटाबेस के साथ काम कर सकते हैं। इसका क्या एडवांटेज क्या है, तो मतलब काम क्या है इसका, तो देखिए मैं आपको बताता हूँ। We know guys आप में से MySQL है तो चलो ये देख लिया हमने यहाँ पे, है कि नहीं। We know Postgres हमने बहुत सुना है, पोस्टग्रेस SQL, Oracle हमने बहुत बार सुना है। कल के दिन let's say guys आपके you know client ने बोल दिया या आपके मैनेजर ने बोल दिया, ठीक है अब हमें MySQL पे काम नहीं करना है, we need Postgres, ये हमें Oracle पे डिट्टो जो प्रोजेक्ट है उसको कन्वर्ट कर देना है। तो गाइस आपको मालूम है Oracle में करने के लिए आपको हर एक MySQL के कमेंट जितने भी यहाँ पे भी यहाँ पे भी हर जगह आपको चेंज करने पड़ेंगे Oracle के सिंटैक्स के साथ। लेकिन वहीं अगर आप pdo use करते हो तो गाइस आपको कोई ज्यादा मेहनत ही नहीं लगेगा। If you have to switch your project to use another database, PDO makes the process easy. क्यों? क्योंकि जहां MySQL है, क्योंकि MySQL की हर एक क्वेरी MySQL से स्टार्ट होता है ऑलमोस्ट।
लेकिन PDO में आप देखोगे गाइस ये सब जो हम आज देखने वाले, जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे पब्लिश कर दिया, इस पर अगर मैं आपको दिखाऊँ ना तो PDO में गाइस एक आप देख सकते हो, जब हम अपना डेटाबेस के साथ कनेक्ट कर रहे होते हैं ना, हम सिंपली लिखते कि हमें किस होस्ट के साथ कनेक्ट करना है। तो मैंने यहाँ पे लिख माई एस क्यू एल सिंपल। अगर आपको पोस्टग्रेस चाहिए तो आप पोस्टग्रेस लिख दो, अगर आपको ओरेकल चाहिए तो ओरेकल लिख दो, एंड हार्डली एक दो इधर उधर की क्वेरी चेंज, रेस्ट सब सेम है, कहीं कुछ नहीं चेंज करना। So this is the power of your PDO, alright. And the second important advantage ये है, हालांकि माई एस क्यू एल आई में भी we have a prepared statement, I hope आपको ये मालूम था, you know, जो कि एसक्यूएल इंजेक्शन से प्रोटेक्ट करता है। एंड आज के टाइम में गाइस हमें वही तो चाहिए कि एसक्यूएल इंजेक्शन से प्रोटेक्ट करे, एंड वो जो पर्पज है गाइस वो आपका प्रीपेड स्टेटमेंट सॉल्व कर देता है। सो, एक तो बेटर सिक्योरिटी के लिए एंड बेटर पोर्टेबिलिटी के लिए आप बोल सकते हो PDO is best, you know. तो ऑलराइट गाइस, अब I think इतना बहुत है, you know. अब हम डायरेक्टली इस पर काम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हम डेटाबेस के साथ कनेक्शन कैसे बना सकते हो यूजिंग PDO. एंड मैं बताना चाहूंगा गाइस, अगर आपको PDO का बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, अगर आप ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो, PDO क्या है आपने कहीं से सुन लिया बस, तो बिलीव मी गाइस आप एकदम सही जगह, क्योंकि मैं फ्रॉम स्टार्ट टू एंड आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है। तो देखिए गाइस, बिना किसी देरी के मैं क्या करता हूँ, मैं अपना गाइस ये जो जैम है, मैं आपको सबसे पहले तो बता दूं कि आपके पास एटलीस्ट एक टूल होना चाहिए, चाहे आप जैम यूज़ कर सकते हो, वैम्प या लैम्प यूज़ कर सकते हो। तो मैं बेसिकली जैम्प यूज़ कर रहा हूँ एंड जैम्प के ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बना दिया, उसका लिंक इधर टॉप पे दे दूंगा, you know कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। एंड आपको अपाचे सर्वर ऑन करना है ताकि आप पीएचपी का यूज़ कर सको, एंड then आपको MySQL server on करना है ताकि आप MySQL use कर सको, ठीक है। तो this is it, आपको इतना रखना है। एंड here आपको लिखना है PHP my admin, this is it. आपको PHP my admin लिखना है, लेकिन उससे पहले लोकल होस्ट लिखना जरूरी है। यहाँ पे गाइस आप न्यू पे क्लिक करो, ठीक है। हम बेसिकली पहले एक डेटाबेस क्रिएट कर लेते हैं। सो गाइस मैं php pdo, php pdo, ठीक है, चलो यही मैं नाम दे देता हूँ एंड मैं इसको कर देता हूँ क्रिएट पे क्लिक, this is it. अब मुझे कितने टेबल्स चाहिए उससे पहले गाइस हमारा सबसे पहला काम क्या था, डेटाबेस के साथ कनेक्ट करना। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको सब बताने वाला, ऑलरेडी यहाँ पे मैंने सब मेंशन कर रखा है, ठीक है। तो अब इसको हमें कनेक्शन कैसे क्रिएट करना है वो देखिएगा गाइस। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, इसको हटा देता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ गाइस। सबसे पहले मैं एक न्यू, आप कह सकते हो एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ ताकि उस पर मैं इजीली काम कर सकूँ। सो मैं लिख देता हूँ PHP PDO करके, PDO सिंपल इस तरीके से मैंने लिख दिया। इसको यहाँ से हटा देता हूँ तो आप देख सकते हो PHP PDO में मैं गाइस एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ, that is index dot P H P. It doesn't matter आप क्या नाम देते हो, बट एक्सटेंशन आपका डॉट पी एच पी होना चाहिए, ठीक है। तो आपको मालूम है गाइस पीएचपी का ओपनिंग स्क्रिप्ट इस तरीके से हमें उसको ओपन करना है एंड then उसका क्लोजिंग स्क्रिप्ट। एंड अगर आप सिर्फ पीएचपी में काम कर रहे हो, no need to close the PHP script, आपको पीएचपी स्क्रिप्ट को क्लोजिंग कर, क्लोज करने की भी कोई नीड नहीं अगर आप सिर्फ पीएचपी में काम करते हो, बट ठीक है हम फिर भी कर देते हैं। तो देखिए गाइस सबसे पहले हमें चार वेरिएबल क्रिएट करने पड़ते हैं, that is कि आप किस सर्वर के साथ कनेक्ट होना चाहते हो या उसका नाम क्या है। तो हमारा बेसिकली सर्वर का नाम लोकल होस्ट होता है। अगर आपको दिखा दो तो ये आप देख सकते हो one twenty seven dot zero dot one is nothing but your local host. Second आपका यूजर का नाम क्या है, ठीक है। एंड मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने कभी you know आपका ये पीएचपी एडमिन के साथ छेड़खानी नहीं की है you know तो आपका अगर आप प्रिविलेज में जाओगे ना तो आपका वो हमेशा बाय डिफॉल्ट रूट रहता है इस तरीके से। तो मैंने रूट लिख दिया and I know and password हमेशा वो एम्प्टी रहता है। <laughs> रहता है आई I mean mean, ठीक है इस तरीके से पासवर्ड में एम्प्टी लिख देता हूँ this is it empty मतलब नल कुछ भी नहीं। एंड then guys ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका डेटाबेस का नाम क्या है। हमने जस्ट क्रिएट किया that is your P H P P D O P H P P D O perfect P H P and then double P I think double P है ना परफेक्ट ठीक है। डबल पी है इस तरीके से दिस इज इट अब देखो कनेक्शन कैसे क्रिएट करना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस कभी भी पीएचपी में अगर आप PDO का यूज़ करते हो you know तो गाइस हमें क्या करना पड़ता है, हमेशा PDO का एक इंस्टेंस क्रिएट करना पड़ता है। इंस्टेंस मतलब हमें PDO का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ता है ताकि यूजिंग दैट ऑब्जेक्ट या थ्रू दैट ऑब्जेक्ट हम you know उसके मेथड्स या प्रॉपर्टीज को एक्सेस कर सके। तो आपको एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा किसका, PDO का, सिंपल इस तरीके से। एंड कभी भी किसी का भी अगर आपको ऑब्जेक्ट क्रिएट करना हो तो you have to just use the new keyword, simple. अगर आपने कभी भी क्लास के ऊपर का, काम किया, I mean जावा में या सी कहीं पे भी अगर आपने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लिखा तो सिंपली क्लासेस का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना बहुत सिंपल काम है ये। सिंपली आपको क्लास का नाम, मैं इन जनरल तरीके से बोलो, अगर लेट से ये आपका एक क्लास है you know तो आपको सिंपली क्लास का नाम, एक न्यू कीवर्ड एंड यहाँ पे आप कोई भी वेरिएबल दे दोगे वो इस क्लास का एक नया इंस्टेंस, एक ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो लेट से का इसमें इसको नाम दे देता हूँ, लेट से डीबी कॉन दे देता हूँ, डेटाबेस कनेक्शन, ठीक है, क्योंकि हम डेटाबेस के साथ कनेक्ट कर रहे हैं ना। एंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आ, अगर मैं आपको लेके जाऊँ और P D O D N S करके इस तरीके से अगर हम लिखते हैं P D O D N S, तो आप देख सकते हो guys a data source name P H P, ये जो है data source name, it means होता है कि आप किस होस्ट के साथ या किस डेटाबेस के साथ वर्क करना चाहते हो। फिलहाल मेरे पास क्या MySQL है, अगर आपको ओरेकल चाहिए तो ओरेकल या पोस्टग्रेस के लिए Postgres and there are multiples. तो अगर आप फिलहाल, अभी फिलहाल हम किस पे कर रहे हैं, MySQL पे ही कर रहे हैं, राइट। तो MySQL के साथ अगर आपको कनेक्ट करना हो ना तो देखो क्या करना है, सिंपली आपको डबल कोट्स यूज करना है। Here you have to write M Y S Q L, MySQL लिखना, आई लिखने की जरूरत नहीं है। इस तरह एक सेकेंड है, जूम करने का यही है कि वो गाइस छुप जाता है। एंड here underscore नहीं लिखना है, MySQL colon H O S T host, मतलब आपका ये होस्ट है MySQL। And अब इसका नाम क्या है, सर्वर का नाम क्या है गाइस, आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी लिख दिया। तो यहाँ पे सिंपली इस तरीके से मैं सर्वर लिख दूंगा एंड देन आपको एक सेमी कॉलम देना है, ठीक है। एंड देन अब आपको डेटाबेस के साथ कनेक्ट करना है, तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा डेटाबेस नेम। डीबी नेम लिखने के बाद गाइस अगेन आपको एक इक्वल टू देना है एंड देन गाइस आपको वो डेटाबेस जो आपने वेरिएबल क्रिएट किया था उसका नाम देना है, कोई सेमी कॉलम नहीं, कोई कॉमा नहीं, ठीक है।
Now after the double quotes, अब ध्यान से देखो कि डबल कोट्स यहाँ पे एंड हो रहा है। Then guys आपको सिंपली यूजर नेम पास कर देना है, कॉमा देके पासवर्ड पास कर देना है and this is it guys, आपका कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। And just to make sure कि गाइस कनेक्शन कंप्लीट हुआ या नहीं, प्रॉपर हुआ या नहीं, हम एक काम कर लेते हैं, that is simply एक if condition use कर लेते हैं। That is simply अगर ये डेटाबेस प्रॉपरली कनेक्ट हो गया है तो एक एको करा दूंगा मैं, जहां पे मैं सिंपली लिख देता हूँ फुल या कनेक्शन डन लिख देते हैं <laughs> कुछ भी लिख सकते हो, it's totally up to you, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको जैसा लिखना है। लेकिन एल्स नहीं तो यहाँ पे आप लिख सकते हो that is echo और डबल कोट्स के अंदर लिख दो या single quotes is must fast. Alright perfect, सब एकदम परफेक्ट हो चुका है गाइस। इसको मैं कॉपी फाइल पाथ कर लेता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, you know इस तरीके इस तरीके से मुझे गाइस उसका फाइल का जो पाथ है उसको पेस्ट करना है एंड यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा लोकल होस्ट एंड एंटर करता हूँ। बूम गाइस, आप देख सकते हो connection successful, it means connection हमारा कंप्लीट हो चुका है। एंड एक और तरीका ये था कि गाइस अगर आपको एरर पता लगाना हो, ठीक है मैं बताता हूँ, इसको फिलहाल अभी आप हटा दो। यहाँ पे अगर इसके बाद मैं एक स्पेस दे दूँ, अब देखो ये डबल कोट से एक स्पेस एंड then मैंने अपनी क्वेरी फायर की। अब अगर इस तरीके से मैं लिख के रिफ्रेश करता हूँ, आप देख सकते हो हमें एक फैटल एरर आ रहा है। सो गाइस आप देख सकते हो कि इस तरीके से जो ये एरर हमें बता रहा है वो simply just because of one space, सिर्फ आपने यहाँ पे एक स्पेस नहीं दिया और आपका ये एरर आ गया। एंड आप सोचते रह जाते हैं यार ये कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, ठीक है। तो आपको मेक श्योर करना है कि सब एकदम प्रॉपर हो। इसको मैं अगेन हटा देता हूँ और मैं आपको बताना चाहूंगा कि PDO में हमारे पास एक और तरीका है, that is आप ट्राई कैच ब्लॉक का यूज कर सकते हो। बेसिकली ट्राई कैच क्या बोलते हैं, इस तरीके से आप पहले ट्राई करो एंड बाय चांस कुछ गलती हो भी जाती, कोई आप टेंशन लेने की बात नहीं है, हम उस एरर को कैच कर लेंगे एंड शो कर देंगे कि यहाँ पे आपने गलती किया था। ट्राई कैच का मतलब ये होता है, है कि नहीं। तो ये सभी कोड को मैं उठा के ट्राई जो हमारा ये ब्लॉक है इसके अंदर मैं इस तरीके से ऐड कर देता हूँ, परफेक्ट। अब इसमें अगर कुछ भी एरर हुआ तो हम उसको कर लेंगे कैच। बेसिकली अगर आपने जावा या कोई भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग किया तो बेसिकली उसमें ट्राई कैच होता है। जावा में तो मैंने कहीं से अपने टाइम में बहुत किया था ये। सिंपली आपको एक पैरेंथेसिस लिखना है एंड then semicolon दे देना, this is it. यहाँ पे गाइस आपको आ, क्या एक क्लास कॉल करना पड़ेगा, that is PDO exception. आप बेसिकली आप देख ही सकते हो यहाँ पे भी लिखा है PDO एक्सेप्शन। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ये आपको यहाँ पे इस तरीके से एज अ पैरामीटर पास करना है एंड आपको इसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देना। लेट से एक ई बना लिया मैंने, ठीक है। नाउ अब मैं क्या कर सकता हूँ, एक एको लिखूंगा इस तरीके से और सिंपली सिंगल कोट के अंदर मैं लिख देता हूँ एरर, कि मतलब जो भी हमारा एरर होगा, और यहाँ पे इसको मैं कॉन्कैटिनेट कर दूंगा एक आ, देखो डॉलर ई। अब एक चीज आपको नोटिस करना है, that is जब भी आप इस तरीके से कोई कि, किसी क्लास आ, का you know instance या ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हो तो आपके पास एक पावर आता है कि आप you know multiple methods and properties का यूज कर सकते हो। So to access those properties and method guys, हमारे पास एक ऑपरेटर है that is called your object operator. Basically hyphen and greater than symbol देना है, that is uh, इसको हम बोलेंगे ऑब्जेक्ट ऑपरेटर। मैं आपको बताना चाहूंगा गाइस, ये सब मैंने यहाँ पे लिखा अपने वेबसाइट में, मैंने बताया ना कोड सब अवेलेबल है, यहाँ पे आप देख सकते हो। Is used in object scope to access method and properties of an object, simple. And ये आपको एक मेथड कॉल करना होगा, that is get मैसेज आपको गेट स्पेलिंग बस सही लिखना गाइस, क्योंकि स्पेलिंग ही सबसे <laughs> you know वही सबसे ज़्यादा पंगा करता है। This is it guys, without try catch जब हमें एरर मिला तो कुछ वो ऐसा दिखता है, कहाँ गया इस तरीके से। लेकिन with the help of try and catch, अगर एक सेकंड कैसे दिखाई देगा, अभी तो सब सही है। लेट्स से अगेन मैंने एक स्पेस मिस कर दी एंड गाइस आप देखोगे could not find driver, same ये वही एरर आता इससे पहले भी, लेकिन ये बहुत शॉर्ट में आ रहा है। तो guys it's totally up to you कि अगर आपको ट्राई कैच यूज करना हो ना करना हो, बट ये करो, इट्स बेटर you know. अब सब इसके अंदर ही आप लिखते जाओ। दूसरा, अब हमारा ये तो कनेक्शन प्रॉपरली हो ही चुका है, राइट। अब हमें क्या करना है guys, now we need to insert, sorry we need to create a table. अब हमें टेबल को क्रिएट करना है। एंड एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले आपको एक सिनेरियो दूंगा, एक कंडीशन दूंगा, and you have to choose one, ठीक है। तो देखिए let's say guys आपको भूख लगा है एंड uh, आपने जब देखा कि आपके किचन में you know आटा एज it is रखा हो, सब्जी है लेकिन पका नहीं, कच्चा है, एंड दूसरे साइड आपने देखा पराठे एकदम मस्त बने हुए, सब्जी सब एकदम रेडी है, तो आप दोनों में से क्या सिलेक्ट करोगे? एंड I know guys आप ऑब्वियसली सेकंड वाला सिलेक्ट करोगे क्योंकि आपको बहुत भूख लगी थी एंड बना बनाया वो भी फ्री में आपको मिल रहा है, ठीक है। तो किस लिए मेहनत करना, तो सेम वही है गाइस, जब हम टेबल को क्रिएट करने की बात आती है गाइस, वो पहले का टाइम था जब हम you know पूरा कोड लिखते थे, पूरा क्वेरी लिखते थे, how to create tables सब कुछ। बट गाइस आज के टाइम में अब जैम्प है, वैम्प है, लैम्प है, तो गाइस आप सिंपली आपको क्या करना है, डेटाबेस तो हमने क्रिएट कर ही लिया था, राइट। यहाँ पे अब आपको टेबल क्रिएट करना है एंड let's say मैं टेबल का नाम लिख देता हूँ स्टूडेंट्स टेबल, इस तरीके से। एंड अब मुझे कितने फील्ड्स चाहिए, आई I mean mean कितने कॉलम्स चाहिए इस टेबल के अंदर। I need ID, name, age, class and then gender. तो टोटल कितने हुए, ऑब्वियसली पांच, तो फाइव लिख देता हूँ एंड गो पे क्लिक कर देता हूँ। देखो गाइस इतना सुपर इजी है ये। सो uh, यहाँ पे सबसे पहले होगा मेरा आईडी, uh, यहाँ पे मैं कर देता हूँ इंट, आपको लेंथ देना है, आप मैक्सिमम 255 भी दे सकते हो, उससे ज़्यादा तो हम दे नहीं सकते। एंड ऑटो इंक्रीमेंट पे क्लिक कर दो तो इससे ये आपका एक प्राइमरी की बन जाएगा, तो आपको इसकी कोई वैल्यू देनी नहीं पड़ेगी, मतलब एक यूनिक रहेगा। Then you have to write name, again इसको आप कर दीजिए variable character and 255, alright perfect. यहाँ पे गाइस आप आ, इसको कर दीजिए एज, ऑलराइट ऑटोमेटिक <laughs> आ रहा है सजेशन, ठीक है। एज आपका इंटीजर ही रहता है गाइस, वो कभी आपका कुछ वैसा you know number में होने वाला नहीं है। Then we have to write class and I think class के लिए गाइस आप let's say uh, हम सिर्फ इंटीजर लिखते चलो, ठीक है, मुझे खाली वन टू थ्री इस तरीके से चाहिए and this is it. And let's assume कि ये एक से लेके बारह क्लास के बच्चों तक के लिए खाली सिंपल, ऑलराइट इस तरीके से लिख दिया। एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से gender, perfect, gender variable character रहेगा एंड मैक्सिमम इसकी जो वैल्यू है let's say two fifty five, this is it. Save पे आपको क्लिक करना है and this is it guys. इतना सिंपल था आपका एक टेबल क्रिएट करना है and we have our table ID, name, age, class, gender के साथ वी हैव our table का नाम that is students table. इसको मैं कर लेता हूं कॉपी, परफेक्ट। Now टेबल क्रिएट हो गया, परफेक्ट। इसलिए आप देख सकते हो एम्प्टी छोड़ा था वहां पे। Now insert query, अब किस तरीके से PDO में आप इंसर्ट क्वेरी को लिख सकते हो, सिंपल है। देखो गाइस, इंसर्ट क्वेरी लिखने के लिए गाइस इस तरीके से insert query equal to centre में कर देते हैं इसको, double quotes and then this is it. इस तरीके से यहाँ पे लिखना है आपको सेम जो आप क्वेरी फायर करते हो। गाइस मैं बताना चाहूंगा मैंने एसक्यूएल एंड MySQL के ऊपर कंप्लीट वीडियो बनाया, अगर आपने वो भी देख लिया ना आपको बहुत ईजी हो जाएगा, क्योंकि ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि 60% तो मुझे सिमिलर ही लगे, तो इसका लिंक इधर टॉप पे मैं आपको जरूर प्रोवाइड करा दूंगा। इंसर्ट इनटू आपका टेबल का नाम, then उसके अंदर कौन से फील्ड्स है और उसकी क्या वैल्यूज आपको इंसर्ट करनी है, इस तरीके से आपको लिखना है सिंपली यहाँ पे। तो गाइस आपको सिंगल कोट डबल कोट के अंदर नहीं लिखना है, you have to write name and then age and then उसका क्लास क्या था एंड then उसका जेंडर क्या था। स्पेलिंग एकदम अच्छे से लिखो, कहीं गलती नहीं होनी चाहिए। बट जब आप वैल्यूज दोगे, नेम का वैल्यू क्या होगा गाइस, लेट से मैं लिख देता हूँ विनोद, then integer है ना इस तो छब्बीस साल, and then class let से <laughs> माय गॉड बारहवीं क्लास लिखना पड़ रहा है, चलो कोई नहीं। आ, एक काम करते फिर छब्बीस भी किस लिए करना, इसको मैं कर देता हूँ सोलह कर देता हूँ, चलो ठीक है। एंड यहाँ पे गाइस ऑब्वियसली मेल जेंडर में इस तरीके से, ठीक है। This is it, इतना सिंपल। अब ये जो आपने लिखा है बेसिकली ये एक क्वेरी है, तो उसी तरीके से PDO में हमारे पास एक आप कह सकते हो एक मेथड है जिसकी नाम ही क्वेरी है, सिंपल। देखो इतना ईजी है। तो आपने यहाँ पे जो कनेक्शन क्रिएट किया था ये आपका एक इंस्टेंस है, आपका एक ऑब्जेक्ट है। मैंने आपको यहीं पे बता दिया था कि आपके पास एक पावर है, यूजिंग ऑब्जेक्ट ऑपरेटर आपको एक मेथड को कॉल करना है, that is your query, simple. And इसको आपको कॉपी एंड यहाँ पे पेस्ट कर देना है, कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। तो गाइस मैं बताना चाहूँगा कि हालांकि आप डायरेक्टली भी इसको डिट्टो कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे लिख सकते थे, लेकिन वो थोड़ा मैस हो जाता। आ, ये जो है अब it's look आप कह सकते हो नीट एंड क्लीन आपको ये दिखाई दे रहा है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ गाइस, मैं इसमें कुछ नहीं करने वाला क्योंकि ऑलरेडी हम ट्राई कैच के अंदर इसका यूज़ कर रहे हैं। इसको एज it is रख देता हूँ मैं एंड uh, यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, अगर एरर नहीं आया तो एक second, could not find driver, अभी भी वही एरर आ रहा है। ऑल राइट गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ठीक ही नहीं किया था उसको। कंट्रोल एस सेव कर लेता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, नो एरर, परफेक्ट। अभी यहाँ पे ब्राउज चलता हूँ एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो one Vinod, age sixteen, class twelve, gender is male. This is it guys, हमारा इंसर्ट क्वेरी हो चुका है। इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ गाइस क्योंकि इसकी जरूरत नहीं हमें, मतलब अब हमें देखना है <laughs> दैट इज सिलेक्ट क्वेरी, ठीक है। तो सिलेक्ट कैसे कर सकते हैं, अभी फिलहाल गाइस आप देख सकते हैं हमारे पास सिर्फ एक ही डेटा, that is ये सिर्फ एक ही रो है बेसिकली, ठीक है। तो मैं सेलेक्ट क्वेरी यूज करता हूँ, देखो कैसे करना है। सिंपली गाइस लेट से मुझे आईडी नंबर वन पे जो भी है मुझे उसका डेटा दिखाओ, सिंपल लिख देता हूँ मैं यहाँ पे सेलेक्ट क्वेरी, इस तरीके, एक सेकेंड स्पेलिंग सही लिखना आप, select query equal to simple select, इस तरीके से सेलेक्ट स्टार फ्रॉम आपका टेबल का नाम जो भी, एक सेकेंड, अब तो ये मेरा स्टूडेंट्स टेबल चला गया वहाँ से, स्टूडेंट्स टेबल वेयर क्लॉज तो गाइस मैं आपको बाद में दिखाने वाला था, लेकिन चलो कोई नहीं, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। Where ID is equal to, अब देखो गाइस यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है कि गाइस ये जो आप इस तरीके से डायरेक्टली लिख रहे हो ना आईडी इज इक्वल टू जो मैं अब लिख रहा हूँ that is one, क्योंकि ये एक इंटीजर है, ठीक है। लेकिन हो सकता है कि अभी तो मैंने तो एज इट इज लिख दिया, लेकिन हो सकता है कि आप you know आपने एक फॉर्म क्रिएट किया, वहां पे यूजर लिख रहा है कि मुझे इस आईडी का डेटा चाहिए, तो गाइस वहां पे वो आईडी फिल कर रहा है, तो वहां पे एसक्यूएल इंजेक्शन का हमें खतरा होता है। तो गाइस मैं आपको आगे बताऊंगा कि आप किस तरीके से एसक्यूएल इंजेक्शन से बच सकते हो बाय यूजिंग PDO. अभी सिंपल आप समझ लो, ये भी एक तरीका है, मैं बता रहा हूँ, विदाउट यूजिंग प्रीपेड स्टेटमेंट भी इस तरीके से भी आप कर सकते हो। आगे समझेगा व्हाट इज प्रीपेड स्टेटमेंट. तो सिंपल एक क्वेरी लिख दी एंड then आपको क्या करना है गाइस, इस क्वेरी को एग्जैक्टली आपको, और हाँ एक चीज़ तो मैं आपको बताने भूल गया गाइस, इसको मैं फिलहाल के लिए कमेंट आउट कर देता हूँ, इसको वापस में चलता हूँ, सॉरी गाइस मैं भूल गया था। डैट इज हमारे पास एक और तरीका जिससे आप इंसर्ट करा सकते हो, डैट इज आपका एग्जैक्ट करके आपके पास एक मेथड है। तो यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ इस तरीके से एग्जीक्यूशन का short that is E X E C, इसको कमेंट आउट कर देता हूँ। अब अच्छा हुआ एक और डेटा हमारा फिल हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। मेरे को जस्ट रियलाइज आया कि मैं ये बताना भूल गया था आपको। एंड दिस इज इट. यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इंस्टेड ऑफ विनोद मैं लिख देता हूँ इस तरीके से थापा, एंड यहाँ पे 16 के बदले लेट से लिख देता हूँ 17, ट्वेल्थ रहने देते हैं, मेल परफेक्ट है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ गाइज, अभी रिफ्रेश हो गया एंड 3 2 1 एंड आप देख सकते हो दैट इज बूम, दो डेटा फिल हो गए, परफेक्ट। तो ये मैं आपको बताना चाहता था, by using exec and query आप दोनों को वो हासिल कर सकते हो। बैक टू सेलेक्ट पे आ जाते हैं हम, ऑलराइट परफेक्ट। तो गाइस इस तरीके से आप देख सकते हो मैंने I D 1 तक लिख लिया। बेसिकली अब मुझे अगेन इस जो सेलेक्ट क्वेरी इसको भी मुझे क्वेरी करना ही पड़ेगा, एंड मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया दैट इज हमारे पास ऑब्जेक्ट ऑपरेटर की मदद से क्वेरी एक मेथड है, सिंपली आप इसको कॉल कर सकते हो एंड इसके अंदर आपको ये जो सेलेक्ट क्वेरी है इसको पास करना है इस तरीके से, this is it. So guys इतना होने के बाद आप क्या करना है, इसको एक वेरिएबल में हम स्टोर कर लेते हैं, स्टेटमेंट करके एक वेरिएबल में मैंने स्टोर कर दिया, ठीक है। एंड अभी भी गाइस हमने क्वेरी तो फायर कर दिया है, स्टेटमेंट करके वेरिएबल पे मैंने इसको कर दिया स्टोर। अब मैं क्या कर सकता हूँ कि गाइस मुझे एक्चुअल में इस डेटा को फेच करना पड़ेगा, ठीक है, हमें फेच भी तो करना है। सो डॉलर, तो ये अगेन आपका एक ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा स्टेटमेंट में। इसमें हमारे पास एक मेथड है जिसका नाम है फेच। तो गाइस आपको सिंपली फेच लिखना है इस तरीके से, दिस इज इट. एंड अब आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे इसको एक और वेरिएबल पे लेट से हम पास कर देते हैं, दैट इज रिजल्ट. यहाँ पे मैं चलता हूँ और इस रिजल्ट को मैं एको करा देता हूँ, एंड एको मैं नहीं कर सकते क्योंकि हमें एरे मिलने वाला है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ प्रिंट अंडरस्कोर आर एंड यहाँ पे इस रिजल्ट को मैं पास कर देता हूँ इस तरीके से। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। कुछ एरर हुआ तो गाइस हम ट्राई कैच के अंदर तो है ही। Control S save and let say guys यहाँ से मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो array I D one, I mean I D उसका नाम है, ये उसकी वैल्यू है वन, अगेन जीरो उसकी इंडेक्स नंबर है, ये उसकी वैल्यू है। सो नेम की वैल्यू पेयर भी मिल रहा है हमें, उसका index number and then value भी मिल रहा है, ठीक है। आगे मैं आपको समझाऊंगा ये क्या हो रहा है। एक और चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि वो थोड़ा आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। तो एको यूज करता हूँ यहाँ पे डबल कोट्स के अंदर गाइस Let's go with B R tag and B R tag की वजह से तो कोई नीड थी भी नहीं, लेकिन मैं प्री टैग का यूज़ करना चाहूँगा। ठीक है, इस तरीके से मैंने प्री टैग यूज़ किया तो अभी एक बेटर तरीके से आपको दिखाई देगा। देखिए यहाँ पे इस तरीके से एकदम परफेक्टली दिखाई दे रहा है, ID and then one then zero, basically index number है। तो ये क्या है, ये क्या है गाइस, अब मैं आपको बताता हूँ। देखिए आपको इतना तो पता चल गया कि हमें अपना डेटा मिल रहा है। अगर इसको मैं कर दूँ टू, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चल के जो I D one और विनोद जो वैल्यू था ऑब्वियसली टू हमारे पास है और थापा इस तरीके से ये आ गया। ठीक है, तो यहाँ पे चलते हैं गाइस, अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा that is, ये देखिए PDO, आप कह सकते हो इसको हम स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर, मुझे इतना अच्छे से एक सेकेंड गाइस, स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर <laughs> देखो गाइस मैंने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था एंड मुझे मालूम है कि कुछ आ, हाँ, देखा ऑल राइट गाइस, आप देख सकते हो कि मैंने ट्वेल्थ क्लास में ये पढ़ी थी, that is double colon मतलब स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर। तो सी प्लस प्लस में तो मैंने पढ़ा था, लेकिन आई होप गाइस हमारे PHP pdo में भी इसको PHP pdo, क्योंकि मैंने जब इस पे मैंने काम तो बहुत किया PDO पे, लेकिन मैंने you know कभी इस तरीके से सोचा ही नहीं कि इसको एग्जैक्टली बोलते क्या है। एंड I just realise जब मैं आपको समझा रहा हूँ तो मेरे को लगा शायद आपके माइंड में ये डाउट आ सकता है कि यार इसको हम बोलेंगे क्या। जैसे मैं आपको हर एक चीज़ बता रहा हूँ, इसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट ऑपरेटर, ये क्या है क्या नहीं है, आगे और आएंगे you know. So guys आप देख सकते हो PHP pdo जब मैंने सर्च किया तो यहाँ पे सिंपली दिखा तो कुछ भी नहीं रहा है, कुछ नहीं दिखा रहा, लेकिन यहाँ पे डबल कॉलन जरूर बोला। तो ठीक है गाइस, हम इसको डबल कॉलन ही मान लेते हैं। एंड अगर मुझे पता चला कि इसको ऑल राइट गाइस आप देख सकते हो scope resolution operator, this is it. मतलब सी प्लस प्लस में तो स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर बोलते थे, लेकिन PHP में भी हम इसको स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर बोलते हैं। चलो डाउट क्लियर, डाउट क्लियर हो गया ये, परफेक्ट। चलो इसको मैं हटा देता हूँ, इसका कोई काम नहीं अब। लेकिन हमें ये देखना जरूरी है कि आपने जस्ट नोटिस किया कि इसका जो आउटपुट आ रहा है इसको थोड़ा सा वेर्ड आपको लग रहा होगा। आईडी भी दिखा रहा है, जीरो भी दिखा रहा है, नेम भी दिखा रहा है, वन। बेसिकली आईडी नेम ये तो हमारे फील्ड्स है एंड ये जो जीरो वन टू ये हमारे इंडेक्स नंबर है। लेकिन इसको फेच करने के डिफरेंट तरीके मैं आपको बताता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिंक भी ऐड करके रखा हुआ है। इसको राइट क्लिक करके ओपन इन न्यू टैब खोल दूंगा तो गाइस यहाँ पे वो ओपन हो जाएगा। लेकिन ये फेच एसोस मतलब associative array, then fetch using number and then fetch using object, वो क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो सेट एट्रीब्यूट है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मैं आपको आगे बता दूंगा। चलो ठीक है। सो गाइस आपको यहाँ पे क्या करना है, देखिए मैं यहाँ पे सिंपली लिख देता हूँ that is PDO scope resolution operator मैं लिख देता हूँ एंड कैपिटल्स में आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से F E T C S fetch underscore आपको लिखना A double S O C, basically associative array है इसका मतलब। कंट्रोल एस सेव कर दिया तो अब बस इतना लिखने मात्र से जो पहले आपका ये जो क्वेरी कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा था, नाउ आपको सिर्फ की वैल्यू पेयर में आपको दिखाई देगा। देखो की, ये उसकी वैल्यू, एसोसिएटिव एरे बेसिकली, ठीक है। तो ये उसका नेम, ये उसकी value, ID name age class and simply आप इसको यूज कर सकते हो। Now we have another that is guys आपका फेच नम करके, मतलब अब बाय यूजिंग नंबर आपको इसको नंबर के थ्रू फेच करना है। तो आप देखो इंडेक्स नंबर आ गया, ये, ठीक है। नाउ और एक और रहता है that is object, और ये ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे ऊपर कुछ हमें दिखाई दे रहा है, that is standard class object. ये एसटीडी मतलब स्टैंडर्ड है और ये आपका ऑब्जेक्ट कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। सिंपल इतना हो चुका है, ठीक है। अब इसको हम एक्चुअल में फेच कैसे करना है उस, वो भी आपको बता देता हूँ। देखिए जब अगर आप फेच ऑब्जेक्ट लिखते हो ना, तो बेसिकली रिजल्ट के बाद अगर आप ये वाली लेट से मुझे नेम चाहिए तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे अब मैं सिंपली एको में आके डॉलर रिजल्ट लिख के जो जस्ट इस तरीके से this is it. <laughs> एक सेकेंड, इसको अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो क्या आता देखता हूँ। ऑलराइट, आप देख सकते हो use of undefined constant assumed name, और ये बता भी रहा है इस तरीके से लिखो, क्योंकि हम अभी भी इसको किस तरीके से कर रहे हैं, सिंपल एरर के अंदर ही लिख रहे हैं, I mean try catch. तो आपको इस तरीके से सिंगल कोट के अंदर उस नेम, I mean जो हमने टेबल क्रिएट किया है वो पास करना है। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब मैं अगर रिफ्रेश करूंगा तो कोई एरर नहीं आएगा। हमें एक सेकेंड, अभी भी एक एरर आ रहा है and that is uncorked error. All right, मैं आपको बताना चाहूंगा गाइस ये क्या यूज कर रहे हैं हम, ऑब्जेक्ट यूज कर रहे हैं, राइट। तो ऑब्जेक्ट से पहले मैं आपको बताता हूँ कि वी हैव एसोसिएटिव एरे। तो इस तरीके से एसोस लिख देता हूँ। अब ये एक एरे की तरह हो चुका है। अब इसको अगर मैं सिंपली लिखूंगा तो मुझे मिल चुका है थापा, क्योंकि ये थापा था नेम। उसी तरीके से एज के बदले इसमें इस तरीके से एज लिख दूंगा, अगर मुझे एज चाहिए तो मुझे एज मिल गया, ठीक है। अगर आप इस तरीके से लिखना हो कॉन्कैटिनेट करके तो आप यहाँ पे भी लिख सकते हो माई एज is या I am इतना ईयर्स ओल्ड, कुछ भी आप लिख सकते हो, it's totally up to. तो अब माई एज is something, इस, इस तरीके से आप कर सकते हो। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है that is object, क्योंकि आप में से ये तो बहुतों ने MySQL में भी इस तरीके से काम किया होगा, लेकिन जब आप फेच अंडरस्कोर ऑब्जेक्ट लिखते हो तब आपको करना है अगेन ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की तरह इसको यूज करना है एंड आपको वो नेम पास कर देना है, this is it. अब माई नेम is इस तरीके से लिख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव। गाइस देखो ऑब्जेक्ट के लिए आपको इस तरीके से काम करना पड़ेगा ताकि आपको मिल जाए वैल्यू। तो आप देख सकते हो my name is Thapa, this is it. Age name के बदले आप, अगर आपको एज चाहिए तो यहाँ पे जाओ, रिफ्रेश कर दो, माई अगेन नेम नहीं my age, control S save कर देता हूँ, refresh and perfect, my age is 17, ठीक है। तो आप हमने देख लिया fetch associative fetch number and then fetch object. And let's say guys आपको बार बार ये लिखने, मतलब जब भी आप फेच करोगे ना, you have to write this way, मतलब आपको लिखना पड़ेगा। सो कुछ ऐसा एक तरीका जिससे मुझे बार बार लिखना ना पड़े, राइट। तो हम क्या कर सकते हैं गाइस, मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास कुछ बाय डिफॉल्ट एट्रीब्यूट्स है जिसका हम यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो PDO scope resolution operator, attribute underscore default underscore fetch underscore mode, simply इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। आ, सबसे टॉप पे चलता हूँ जहाँ पे डेटाबेस कनेक्शन हुआ, ठीक उसके नीचे मैं आता हूँ। एंड मैं आपको बताना चाहूंगा गाइस आप बिल्कुल टेंशन ना लो, ये सब मैंने ऑलरेडी यहाँ पे भी लिखा है, देख सकते हो सेट एट्रीब्यूट लिखना है। तो सबसे पहले अगेन हमारा जो मेन डेटा ऑब्जेक्ट है, you know, and then you have to write set attribute. अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे मिल नहीं रहा है मुझे एट्रीब्यूट, ठीक है। आपको इस तरीके से पैरेंथेसिस यूज करना है गाइस, एंड then simply इसको यहाँ पे कर देना है फेच, आई मीन पेस्ट जो मैंने लिखा था। एंड ये जो आपने लिखा है इसको कॉपी करना है और उसको यहाँ पे इस तरीके से पास्ट, I mean past नहीं पेस्ट कर देना है। सिंपल इसको एक, एक साथ दिखा दो तो गाइस वो कुछ इस तरीके से एक लाइन में एकदम परफेक्ट हमें दिखाई देगा। अब मुझे इसको लिखने की कोई जरूरत नहीं है, अब मैं डायरेक्टली इस तरीके से लिख दूंगा ना तो मुझे कोई एरर आने वाला नहीं है, मुझे तब भी मेरा आउटपुट आएगा क्योंकि मैंने अपना बाय डिफॉल्ट कर दिया कि मुझे ऑब्जेक्ट चाहिए। हाँ, लेकिन अगर जैसे एसोसिएटिव एरे में था कि आपको एक एरे की तरह लिखना है, मतलब एसोसिएटिव एरे में आपको नाम पास करना है उस नेम फील्ड का, लेकिन अगर मैं करूंगा तो मुझे एरर आ जाएगा क्योंकि मैंने बोल दिया अब मुझे एसोसिएटिव नहीं, मैं एज अ ऑब्जेक्ट इसको यूज करने वाला हूँ। तो back to normal. So guys I hope आपको इस, ये भी पता चल गया तीन तरीके। सेलेक्ट क्वेरी ये हो चुका है, आ, हमने आ, ये देख लिया परफेक्ट, ठीक है, चलो ये हो गया यहाँ तक, आ, रिजल्ट हो गया, आ, हमने ये भी देख लिया, ठीक है। Now prepared statement perfect. Now finally वो घड़ी आ चुकी जहां हमें ये देखना है कि हम एसक्यूएल इंजेक्शन से कैसे बच सकते हैं, क्योंकि अभी तक मैं जो ये कर रहा था इसे बिल्कुल भी सेफ नहीं है। तो बाय यूजिंग प्रीपेड स्टेटमेंट, वो तभी यहाँ पे लिख देता हूँ दैट इज प्रीपेड स्टेटमेंट से आप किस तरीके से इसको सेव कर सकते हो, ठीक है। तो देखो हमें क्या करना है, सिंपली मैं इसी क्वेरी को हटा, कॉपी कर लेता हूँ, इसको कॉपी हटा देता हूँ, प्रीपेड के नीचे रख देता हूँ, ठीक है। हालांकि कोड तो मैंने ऑलरेडी सेट कर ही चुका हूँ वहाँ पे। देखो select star from students where ID is equal to, guys मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब आप प्रीपेड स्टेटमेंट का यूज करने जाते हो, हमारे पास दो तरीके हैं you know use करने के। इधर आप नेम्ड पैरामीटर का यूज कर सकते हो, नहीं तो पोजिशनल पैरामीटर, जिसको हम नेम्ड प्लेस होल्डर भी बोल सकते हैं, नहीं तो पोजिशनल प्लेस होल्डर तो क्या ही बोलना, लेकिन नेम्ड पैरामीटर नहीं तो पोजिशनल पैरामीटर, ठीक है। आ, तो मैं सबसे पहले आपको नेम्ड पैरामीटर दिखाता हूँ क्या होता है वो चीज। देखिए जैसे यहाँ पे मैंने लिखा where ID is equal to, जो यहाँ पे लिख रहा हूँ तो गाइस अब मैं डायरेक्टली वैल्यू पास नहीं करना क्योंकि मुझे एसक्यूएल इंजेक्शन से बचना है, तो मैं उसके बदले एक नेम्ड पैरामीटर पास कर रहा हूँ, एक नेम प्लेस होल्डर पास कर दे रहा हूँ। लेट्स से आईडी के बदले मैं लिख देता हूँ ID number, this is it. और यहाँ पे टॉप पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे एक आईडी पास कर देता हूँ मैं आईडी नंबर करके, उसकी वैल्यू अब मैं इस तरीके से देने वाला हूँ, दिस इज इट। इस तरीके से आ, मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया, उसकी वैल्यू दे दी वन, उसको मैंने यहाँ पे बेसिकली एक प्लेस नेम प्लेस होल्डर यहाँ पे पास कर दिया। अब ये सब मुझे नहीं चाहिए, ठीक है, इसको एज इट इज रखता हूँ। यहाँ पे मैं आता हूँ, देखो यहाँ पे मुझे क्या करना है, जब आप प्रिपेयर स्टेटमेंट का यूज करते हो ना तो प्रिपेयर से आपको पता चल जाता है। क्वेरी लिख, लिखने के बाद आप उसको करो प्रिपेयर एंड then करो एग्जीक्यूट। सिंपल ये लाइन आपको याद रखना है। क्वेरी लिखो फिर उसको करो प्रिपेयर, आपने क्या लिखा अच्छे से उसको प्रिपेयर करो एंड then उसको एग्जीक्यूट करो। तो सेम वही है आपका डॉलर डीबी कॉन ऑब्जेक्ट जो आपका मेन ऑब्जेक्ट है, then you have to create, I mean आपको प्रिपेयर और मेथड को कॉल करना है, उसमें ये जो सेलेक्ट क्वेरी जो आपने जो भी लिखा पास कर दो, परफेक्ट। नाउ अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट इज ये जब आपने क्रिएट किया ना, अब आपको इसको एक वेरिएबल में पास कर देना। लेट से मैंने एक स्टेटमेंट वेरिएबल में इसको पास कर दिया एंड फ्रॉम हेयर यहाँ से गाइस अब मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, दैट इज हम क्या कर सकते हैं, इसको मैं बाइंड कर सकता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं आपको दिखाऊं That is execute a prepared statement with a bound variable. यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो बाउंड वेरिएबल के साथ आप कैसे कर सकते हो। आप में से बहुतों ने बाइंड पैरामीटर, बाइंड वैल्यूज बहुत सुना होगा। अगर आपने इस पर कभी काम किया तो मैं आपको बता दूं, देखिए स्टेटमेंट ये जो वैल्यू है, ठीक है, ये जो नेम प्लेस होल्डर था इसको आपको एक वेरिएबल के साथ बाइंड करना है ताकि मतलब हम बहुत सिक्योर बना सके इसको सिंपली। तो इस तरीके से मैंने लिखा स्टेटमेंट। अब यहाँ पे आपको एक मेथड कॉल करना है that is your, and then आपको लिखना है इस तरीके से परम। <laughs> आई डोंट नो गाइस इसको पैरामीटर शॉर्ट है लेकिन पैरम परम आपको जो बोल सकते हो, ठीक है। इस तरीके से मैंने सिंपल लिख दिया। अब हम क्या कर रहे हैं, नेम्ड प्लेस होल्डर का यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है गाइस, डिट्टो इसको यहाँ पे लिख देना है और इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। डिट्टो आपको लिखना है गाइस इस तरीके से सिंगल कोट के अंदर आप लिख दीजिए name then comma, sorry name तो मैं लिख ही नहीं सकता क्योंकि मैंने तो आईडी पास किया हुआ है, ID number comma and then आपको एक sorry single quote then comma, फिर आपको वो जो आईडी जो नाम आपने पास किया दिस इज इट। तो अभी क्या हुआ, यहाँ पे हमने प्लेस होल्डर पास कर दिया, इस आईडी को ये प्लेस होल्डर की जो वैल्यू दे दी हमने ये बोल दिया, हमने उसको प्रिपेयर किया, उसके साथ हमने एक बाइंड पैरम मेथड कॉल किया, जिससे हो ये रहा है कि हमने उस प्लेस होल्डर को अब एक और वेरिएबल के साथ हमने बाइंड कर दिया। तो आप देख सकते हो गाइस कितना पेचीदा होते जा रहा है ये, हालांकि बहुत सिंपल है लेकिन सिक्योरिटी कितना टाइट होती जा रही है। आईडी को प्लेस होल्डर के साथ, उस प्लेस होल्डर को मैंने एक वेरिएबल के साथ बाइंड कर दिया। अब जाके उसको मैं क्या करूंगा कि अब जाके मैं उसको एग्जीक्यूट करने वाला हूँ, ठीक है। तो अगेन ये स्टेटमेंट आपको object operator and then you have to write इस तरीके से execute and this is it guys. अब आपको कुछ नहीं करना, आपका काम हो चुका है परफेक्ट। सो कंट्रोल एस सेव कर लेता हूँ। इस स्टेटमेंट को मैंने रिजल्ट में स्टोर किया जो हमने पहले देखा था, यहाँ पे उसका रिजल्ट आ जाएगा और हम सिर्फ उसका एज देखेंगे, ठीक है। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे एक सेकंड मैंने डायरेक्टली वही काट दिया, कंट्रोल टी काम करता है, कंट्रोल शिफ्ट टी प्रेस किया बेसिकली मैंने, जो आप बाई चांस कभी गलती से अगर डिलीट हो जाता है ना, परफेक्ट गाइस हमारा परफेक्टली काम कर रहा है, दिस इज इट. तो जहां पहले मैंने आपको दिखाया था गाइस, ये उससे ज़्यादा सिक्योर तरीका है बाय यूजिंग बाउंड पैरामीटर। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है सिंपली बाउंड वेरिएबल, सॉरी इस तरीके से, ठीक है। जहां पे आपने prepare and then execute method का यूज किया जो सबसे बेस्ट है। ऑलराइट, ये तो था गाइस आपका और नेम्ड पैरामीटर, ठीक है। अब आप पोजिशनल पैरामीटर से किस तरीके से डील कर सकते थे मैं आपको बताता हूँ। देखिए एक काम करता हूँ, इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, डिट्टो इसी को ही मैं कॉपी कर लेता हूँ एंड ठीक है गाइस, इसको मैं कॉपी नहीं करता, एज इट इज रखता हूँ। मैं एक काम कर लेता हूँ, इसी को ही मैं चेंज कर देता हूँ। ये जो आपने नेम्ड पैरामीटर लिखा ना, इसके बदले आपको सिर्फ क्या, एक सेकेंड, यहाँ पे आपको सिर्फ अब एक क्या करना है, एक क्वेश्चन मार्क दे देना है, दिस इज इट, एक क्वेश्चन मार्क दे देना। आप मल्टीपल क्वेश्चन मार्क भी दे सकते हो, ये आपके ऊपर है। आई I mean mean, एक के लिए तो एक ही देना है, एक ID where ID equal to एक क्वेश्चन मार्क, एंड आप इस तरीके से फिर एक और where name is equal to ये करके क्वेश्चन मार्क बात कर रहा था मैं इस तरीके से, ठीक है। सेम यही है यहाँ पे, लेकिन इस तरीके से आपको नहीं लिखना है, यहाँ पे आपको ये काट देना है इस तरीके से।
This is it. तो जब आप पोजिशनल पैरामीटर यूज करोगे तो वहां पे आप एक क्वेश्चन मार्क देने वाले हो, एंड then जब आप बाइंड पैरामीटर का यूज करोगे तो आपको सिंपली उसकी, अ, वेरिएबल पास कर देना है। And you have to make sure guys, अगर लेट्स से यहाँ पे मैं ये भी लिख देता हूँ एंड एक और लिख देता हूँ ताकि आप लोग का डाउट क्लियर हो, इक्वल टू अगेन एक और ये मैंने क्या दिया, पोजिशनल पैरामीटर पास किया। अब ये क्या है, सबसे पहले क्या आ रहा है, आईडी के लिए कौन सा पोजिशनल पैरामीटर है, ठीक है, मैंने आईडी नंबर एंड then आपको एक कॉमा एंड then आपको यहाँ पे स्टार करके, अ, नेम भी तो लिखना पड़ेगा मुझे, अ, dollar name is equal to, uh, first में I think मेरा विनोद है, ठीक है, सेमी कॉलम दे देता हूँ। यहाँ पे अब मैं वो नेम पैरामीटर पास कर देता हूँ इस तरीके से। You have to make sure कि नेम पहले एंड then बाद में वैसा बिल्कुल मत करो, जो ऑर्डर में है आईडी पहले एंड then name बाद में, उसी तरीके से करना है। एग्जीक्यूट, ये सब एज it is है, एकदम परफेक्टली काम करेगा। और सेम एक सेकेंड, सो गाइस आप देख सकते हो कि हमें एरर आ रहा है and invalid parameter number, number of bound variable. देखा बाउंड वेरिएबल हम, हम वही तो देख रहे हैं, बाउंड, बाउंड वेरिएबल है कि नहीं, तो बता रहा है number of bound variable does not match number of tokens. Let's say guys मैं आपको देखो गाइस ये जानबूझ के मैं कर रहा हूँ, मैं आपको बताता हूँ क्यों ऐसा कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे चलता हूँ, let's say यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ इस तरीके से नेम, ठीक है, क्योंकि हर एक की अपनी अपनी एक नीड है, सिंपल। यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली, अब आपका डाउट क्लियर हो जाएगा कि हमें वो एरर पहले वाला एरर क्यों आ रहा था। देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, ये जो बाइंड पैरामीटर हम जो यूज कर रहे हैं ना param, expect at least two parameters, one given in जो भी है, एटलीस्ट दो पैरामीटर्स को चाहिए, समझ रहे हो आप। और जब हम पोजिशनल यूज करते हैं तो उसमें हमें दो दिन की कोई नीड ही नहीं है ना। तो इसका मतलब ये कि गाइस जब आप नेम्ड पैरामीटर यूज कर रहे हो ना, तब आप बाइंड पैराम का यूज कर सकते हो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसको मैं इस वापस बैक टू नॉर्मल कर देता हूँ, ठीक है। एंड एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, that is एक तरीका है execute a prepared statement with a bound variable, and एक और तरीका है हमारे पास that is execute a prepared statement with an array of insert values. अब इसका मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। आपने बाइंड, अ, परम तो देख ही लिया, मैं आगे और इसके ऊपर बताऊंगा, लेकिन एटलीस्ट आपने इतना तो पता कर ही लिया। लेकिन अब एक और चीज देखो गाइस, आप बिना बाइंड परम के भी कोड को एग्जीक्यूट कर सकते हो, ठीक है। मैंने उसको कमेंट कर दिया। ये जो एग्जीक्यूट जो मेथड है इसके अंदर गाइस आप किस तरीके से आपको क्या करना है, अ, इसको ब्रैकेट यूज करना है, एंड then guys आपको क्या करना है, सिंपली वो वेरिएबल पास कर देना डॉलर आईडी, एंड अगेन इतना याद रखो कि पोजीशन बहुत मैटर करता है इसका, एंड then name इस तरीके, दिस इज इट। इसको कम जूम कर देता हूँ ताकि मैस ना लगे, ये परफेक्ट। देखो पोजिशनल पैरामीटर्स हमने देखा यूजिंग बाइंड परम हुआ नहीं, लेकिन एग्जीक्यूट के थ्रू भी आप कर सकते हो, जहां पे सिंपली आपको क्या करना है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर डायरेक्टली, अ, वेरिएबल की वैल्यू इस तरीके से आपको लिखनी है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, अब यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड रिफ्रेश करूंगा, बूम गाइस आप देख सकते हो हमें हमारा परफेक्टली कोड मिल चुका। अगर विनोद के लिए मैं एस लिख दूँ ना तो ये कोड ही नहीं चलेगा, क्योंकि हमारे स्टूडेंट्स टेबल में आईडी नंबर वन तो मिल गया, लेकिन विनोद करके कुछ है ही नहीं। एंड एंड ऑपरेटर मतलब दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड होने चाहिए। आप देख सकते हो हमें एक एरर आ चुका है, तो ये परफेक्टली आपका हो चुका है गाइस। तो I hope इतना तो आपको समझ गया कि दो तरीके से आप डेटा को you know fetch करा सकते हो using execute method also and bind param के साथ भी आप करा ही सकते हो। तो अब मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, that is अगर आप प्लेस होल्डर लिखते हो, हमने बाइंड परम तो देख लिया नेम्ड में भी एंड पोजीशन में हम कर नहीं पाए, हालांकि कर सकते थे लेकिन नहीं कर पाए, है नहीं। एंड now execute का तो हमने पोजिशनल देख लिया, लेट से अगर नेम्ड पैरामीटर होता तो कैसे करते थे, आईडी नम एंड यहाँ पे भी गाइस इसको हटा के मैं लिख देता हूँ name simple dollar name, this is it. Control S save करता हूँ। यहाँ पे आप देखो गाइस ये जो आपने एज it is लिखा ना, यहाँ पे आपको सिंगल कोट लिखना है, यहाँ पे आपको लिख देना है आईडी नम इस तरीके से सिंपल। आई मीन यहाँ पे जो भी वैल्यू आपने लिखा है ना, आपको कॉलन लिखने की जरूरत नहीं, कॉलन के बाद जो लिखा पास किया and in between single quote के बाद और इसके बीच में आपको यूज करना है गाइस ये वाला ऑपरेटर। अब ये कौन सा ऑपरेटर है गाइस मैं आपको बताता हूँ, देखिए। एंड गाइस इस तरीके से आपको ये डबल एरो ऑपरेटर यूज करना। अब ये डबल एरो ऑपरेटर मतलब क्या होता है गाइस, देखिए डबल एरो ऑपरेटर का मतलब ये है कि डबल एरो ऑपरेटर जब आप लिखते हो एंड उसके लेफ्ट साइड जो भी डेटा हो उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको एक वैल्यू देना पड़ता है, that is जो आप राइट साइड में लिखते हो। This is it. Double arrow parameter मतलब ये कि आपने जो भी लेफ्ट साइड में लिखा है उसकी जो वैल्यू होगी वो उसके राइट साइड में आपको मिल जाएगा। तो आईडी नम क्या है बोलोगे तो उसकी जो वैल्यू वो ये होगा सिंपल। एंड I think मैंने आपको ये लिख के भी दिखाया है, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं डबल एरो पैरामीटर का इसे आपको यहाँ पे भी ये देखो यहाँ पे भी मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ डबल एरो पैरामीटर क्या होता है सिंपल। ये एरे के कॉन्टेक्स्ट में मैंने आपको बताया अभी, ठीक है, ऑलराइट इतना। And same for dollar name के लिए भी आपको लिखना है, सिंगल कोट में जाना है, यहाँ पे आपको नेम पास करना है and again double arrow parameter, this is it. इस तरीके से आप काम करोगे अगर आप नेम्ड पैरामीटर यूज करना चाहते हो एग्जीक्यूट मेथड के साथ। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस आप देखोगे सेम ही आउटपुट है, कोई डिफरेंस नहीं है। सो, हमने दो तरीके दिखे। एंड एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, डॉलर नेम यहाँ पे आपने लिखा है, अगर यहाँ पे गाइस मैं इसको कैपिटल एन कर दूं, सिर्फ कैपिटल एन, एंड अगर मैं रिफ्रेश करना चाहूँ एरर आ गया। It means guys ये आपका केस सेंसिटिव है, you have to make sure जो नाम यहाँ आपने लिखा है वही नाम यहाँ पे आपको पास करना है। कंट्रोल एस सेव गाइस, हमने ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट गाइस हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इसमें मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आप रोज को इस किस तरीके से काउंट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, सिंपली ये जो स्टेटमेंट लिखा है स्टेटमेंट के ठीक ऊपर मैं चलता हूँ, यहाँ पे अगेन डॉलर स्टेटमेंट, then आपको एक मेथड कॉल करना है, that is simply row count लिखना है आपको, row C O U N T count and this is it. And यहाँ पे आपको एको कर देना है उसको सिंपल। कंट्रोल एस सेव करता हूँ गाइस, यहाँ पे चल के इसको रिफ्रेश करता हूँ, क्योंकि ये देखो वन, क्योंकि एक ही रो मिला हमें बेसिकली और था ही नहीं, डेटा ही नहीं था। तो that is your row count. आप इस तरीके से काउंट को रो कर सकते हो।
<laughs> आई मीन या रो को काउंट कर सकते हो, मेरा कहने का मतलब ये था। सो गाइस हमने prepared statement with an array भी देख लिया है, right. All right now guys final, अब हमारे फाइनल घड़ी पे आ चुके हैं, that is curd operation. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे हम देखेंगे इंसर्ट। गाइस इंसर्ट तो हमने देख लिया, ना जाने कितनी बार देख लिया। मैंने आपको नॉर्मल तरीके से भी दिखाया, मैंने आपको दिखाया कि आप by using named and positional parameter से भी आप किस तरीके से कर सकते हो। आपको प्रॉपरली एक इंसर्ट जो करने का तरीका था वो भी मैंने आपको दिखाया। एक सेकेंड, मैं हर बार रिफ्रेश कर रहा था, कहीं उसका ये मतलब तो नहीं गाइस वो यहाँ पे डेटा फैच हो रहा हो बार बार। कंट्रोल एस, ऑल राइट, नहीं, नहीं एकदम परफेक्ट है, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं, एकदम सही है, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे हमने गाइस इंसर्ट देखा था, राइट। अब मैं आपको एक एग्जैक्ट तरीका, एक एकदम परफेक्ट तरीका बताता हूँ कि आप इंसर्ट किस तरीके से कर सकते हो बाय यूजिंग सेम यही तरीका, जहाँ हमने सेलेक्ट किया by using named and positional parameter के थ्रू। अब आप उसको इंसर्ट में किस तरीके से यूज कर सकते हो, इसको मैं कमेंट आउट कर लेता हूँ। फिलहाल कमेंट आउट नहीं, इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ। एक काम करता हूँ, इन सबको भी मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, मुझे इनकी जरूरत नहीं फिलहाल अभी, ठीक है। एक काम करता हूँ, हटा ही देता हूँ इसे, मुझे थोड़ा सा डिस्टर्ब करेंगे शायद। ऑल राइट परफेक्ट। तो अभी इंसर्ट का मैं आपको बताता हूँ, देखिए insert into students name age class gender. अब ये जो पार्ट दिखाई दे रहा है आपको, इसको मैं हटा देता हूँ। इसको गाइस मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली मैंने सिंपली इस तरीके से हटा दिया, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टली मैं लिखूंगा डायरेक्ट इस तरीके से name, then comma, then again आपको लिख देना है class, then comma and then guys आप यहाँ पे लिख दो इस तरीके से gender. This is it, simple. यहाँ पे इतना, एक सेकेंड, यहाँ पे एक कुछ तो मिस हो रहा है, परफेक्ट, ठीक है, इतना हो गया गाइस। अगेन जो क्वेरी आप लिखते हो ना, आ, आपको पहले तो उसको क्या करना है, प्रिपेयर करना होगा। So you have to write a prepare, यहाँ तक तो आपको पता चल ही चुका है प्रिपेयर स्टेटमेंट, ठीक है। I mean prepare method को कॉल करना है, इंसर्ट क्वेरी फायर करो, this is it. इसको एक वेरिएबल में पास कर दो, that is statement. हालांकि आप कुछ भी नाम दे सकते हो। नाउ इसके पास भी एक सुपर पावर आ चुका है, that is statement. Guys उसकी मदद से आप क्या करना है, ये जो भी वेरिएबल्स थे आपके, आई I mean mean, ये वेरिएबल्स नहीं है, ये आपके नेम्ड पैरामीटर है जो हमने समझा अभी। अभी मैं यूज़ करने वाला हूँ बाइंड परम, क्योंकि हम इसको यूज़ कर सकते हो, राइट। सो uh, मैं सिंपली इस तरीके, इस तरीके से लिख रहा हूँ बाइंड परम एंड अब ये बेसिकली दो पैरामीटर मिनिमम इसको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। दो पैरामीटर दे देते, किसका क्या जा रहा है कि नहीं। सिंपली और नेम, इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पे डॉलर नेम। अभी तक मैंने वेरिएबल क्रिएट नहीं किया, लेकिन मैं क्रिएट करने वाला हूँ, तो कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट पेस्ट पेस्ट। एक सेकेंड, ये क्या हो गया, चलो कोई नहीं। आ, यहाँ पे चलता हूँ गाइस, आपको ऑर्डर एकदम परफेक्ट रखना होगा। एज यहाँ पे चलता हूँ, कर देता हूँ क्लास, ठीक है। यहाँ पे चलता हूँ, कर देता हूँ इसको मैं लेट्स से क्या बचा, जेंडर ना, जेंडर, ठीक है। This is it, इतना हो चुका है। अब मैं आपको बताता हूँ इसको हमें एग्जीक्यूट करना है, राइट। सो एग्जीक्यूट के लिए मैं एक, आ, एक काम करता हूँ, एग्जीक्यूट करने से पहले इन सबको मैं वैल्यू तो दे दूँ, डॉलर नेम, की जो वैल्यू होगी लेट से गाइस अभी तक मैंने थापा टेक्निकल नहीं लिखा है। एंड हाँ गाइस अगर अभी तक आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लेना एंड राइट साइड का जो बेल आइकन घंटी रहता है उसको भी हिट कर दीजिए। ऑलराइट, सो टेक्निकल लिखता हूँ, थापा टेक्निकल, परफेक्ट। Then उसका जो एज है गाइस, अभी मैं मोस्टली इलेवन ट्वेल्थ लिख रहा हूँ तो इसको मैं सिक्सटीन कर देता हूँ, स्वीट सिक्सटीन। <laughs> ठीक है, यहाँ पे जाता हूँ एंड then class जो है, क्लास लेट से बारहवीं कर देता हूँ। एक सेकेंड, ये सोलह तो इंटीजर है ना, तो डबल कोट्स के अंदर मत दो। ठीक है, यहाँ पे चलता हूँ and last we have a gender इस तरीके से, एंड ऑब्वियसली ये भी मेल है तो this is it, इतना हो गया। अब देखो एक बात बताऊँ कि मैं बाइंड परम का यूज़ करने का क्या फ़ायदा है, मैं आपको बताता हूँ। हमने एक प्रीपेड स्टेटमेंट लिख दिया एंड हमने हर एक नेम्ड पैरामीटर को एक वेरिएबल के साथ बाइंड कर दिया। अब उस वेरिएबल का जितना भी मैं जो भी वैल्यू दे सकता हूँ एंड मुझे एक चीज़ कॉल करना है, that is dollar statement में मुझे एग्जीक्यूट मेथड को कॉल करना है। एग्जीक्यूट स्पेलिंग परफेक्टली लिखो, मेथड को कॉल करना है। This is it guys, बस इतना ही मैं लिखता हूँ। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, मेरा ये पार्ट कंप्लीट हो चुका है। रिफ्रेश करूंगा तो एक सेकेंड एक एरर आ रहा है, मेल मेल, अच्छा हाँ ये आपका एक वैल्यू है ना, स्ट्रिंग है, तो सिंगल कोट्स के अंदर या तो डबल कोट्स के अंदर आप लिखो, मेक श्योर इतना करना, कोई एरर नहीं है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, आप देख, आप देख सकते हो बेसिकली दो बार हुआ क्लिक एंड इस तरीके से ये दो वैल्यू आ गई। चलो कोई नहीं, तो अब आपके पास एक एडवांटेज है कि गाइस आप इसको कितने भी बार कॉपी करो, एक दो तीन, ठीक है, इस तरीके से कॉपी करो एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लेट से वन एंड यहाँ पे मैं कर देता हूँ two. So Thapa technical, Thapa technical one and then Thapa technical two. Control S save करता हूँ, आप देख सकते हो गाइस आप ये एग्जीक्यूट आप जितनी बार कॉल करोगे उतनी बार ये कॉल हो जाएगा। ठीक है, कंट्रोल एस सेव करता है एंड मेक श्योर करो कि यहाँ पे बाकी सब सही हो। यहाँ पे चल के इसको रिफ्रेश कर देता हूँ एंड यहाँ पे अगर इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो गाइस आप देख सकते हो, ये देखिए चार था टोटल, उसके बाद मैंने वापस से इसको क्वेरी को फायर किया तो एक दो एंड then तीन, तो एक Thapa technical one and then Thapa, एक सेकेंड, ऑलराइट, देखिए Thapa technical one and then Thapa technical two. And सिर्फ इतना ही नहीं गाइस, आप इसको जितने बार आप चाहो कॉपी कर सकते हो। इसको मैं कर देता हूँ थ्री यहाँ पे, लेकिन थ्री करके फायदा नहीं क्योंकि वापस से सब कॉपी हो जाएंगे, फिर इसको हटा देता हूँ। लेकिन आपको इतना तो पता चल गया गाइस आप कितनी ईजिली, एक सेकेंड इसको कॉपी करके नहीं, इसको रिफ्रेश किया एंड अब यहाँ पे मैं रिफ्रेश करता हूँ तो गाइस आप दिखाई दोगे थापा टेक्निकल थ्री। तो इस तरीके से गाइस आप इंसर्ट मल्टीपल डेटा को इंसर्ट कर सकते हो by simply using execute and bind param तरीके से। ठीक है, एंड मैं आपको बताना चाहूंगा गाइस आप डायरेक्टली इसको यहाँ से भी इंसर्ट करा सकते थे। अब वो किस तरीके से करा सकते थे मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसको मैं कर देता हूँ कमेंट, ठीक है, वेरिएबल ऑलरेडी लिखा हुआ है। Now by simply using execute आप कैसे कर सकते हैं, तो देखिए अगेन आपको स्क्वायर ब्रैकेट लिखना है और ये क्या है आपका नेम पैरामीटर है ना। ठीक है, यहाँ पे मैं चलता हूँ नेम पैरामीटर के लिए गाइस आपको सिर्फ नेम लिखना है। इस तरीके से आपको डबल एरो पैरामीटर का यूज करना है एंड then आपको सिंपली उसका नाम पास कर देना, that is name parameter. ठीक है, comma again single quote then again age लिखना है आपको, इस सॉरी कॉलन यूज नहीं करना, एज लिखा, again double arrow parameter and then again dollar age को कॉल करना है, कॉमा फिर से सेम चीज आपको गाइस रिपीट करना है।
ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि जो मैंने पहले जिस तरीके से किया था ना बाइंड पैरम के यूज से एंड सिंपली एग्जीक्यूट को कॉल किया था, लेकिन अब विदाउट यूजिंग बाइंड पैरम आप सिंपली एग्जीक्यूट मेथड के अंदर भी इस तरीके से मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया था। नेम जो है एक्चुअल में नेम विदाउट कॉलन यूज करना है, देन नेम पास कर दिया, एज के लिए एज, क्लास के लिए क्लास, जेंडर के लिए जेंडर। अब इस तरीके से इसको अगेन मल्टीपल टाइम्स कॉपी करके मल्टीपल टाइम इंसर्ट कर सकते हो। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, यहाँ पे इसको मैं फोर कर देता हूँ एंड let's say guys बहुत ही हो गया। यहाँ पे मैं सिंपली इस तरीके से बहादुर लिख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव कर लेता हूँ। यहाँ पे जाके इसको पहले रिफ्रेश करते हैं and make sure let's see alright कोई एरर नहीं है। यहाँ पे टोटल एट रोज थे, अभी एक नाइन हो गया, that is बहादुर। तो गाइस हमने इंसर्ट देख लिया कर्ड ऑपरेशन में। Now select कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। इसको हटा देता हूँ। देखो गाइस सेलेक्ट करने के लिए भी बहुत सिंपल है। अगेन इसको भी मैं हटा देता हूँ, दिस इज इट. यहाँ पे चलता हूँ, नीचे मैं आता हूँ एंड गाइस हमने सेलेक्ट क्वेरी बहुत बार देख ली, लेकिन फिर भी मैं आपको क्विक बता देता हूँ। देखो सिंपली इस बार मैं क्या करता हूँ, डॉलर एसक्यूएल लिख देता हूँ सिंपली इस तरीके से, ठीक है। मतलब हमारी जो क्वेरी होने वाली इस तरीके से यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एंड मैं मल्टीपल कंडीशन यूज करता हूँ, ठीक है। सो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम हमारा जो स्टूडेंट्स का टेबल है, students table where ID is equal to, again वही नेम पैरामीटर यूज करने वाला हूँ मैं। Let's say guys अब मैं सिंपली पोजिशनल पैरामीटर यूज करता हूँ एंड हमारा जो नेम होगा equal to positional parameter, this is it. यहाँ पे मैं चलता हूँ सिंपल। ऑलराइट, अब मुझे क्या करना है कि मेरा जो डेटाबेस था, मेरा जो ऑब्जेक्ट है उसमें मैं प्रिपेयर को कॉल करता हूँ, prepare method, this is it. यहाँ पे इसको मैं पास कर देता हूँ एसक्यूएल, हमारा जो है इसको मैं एक वेरिएबल में पास कर देता हूँ दैट इज स्टेटमेंट करके एंड इक्वल टू, ठीक है। लास्ट में मैंने गाइस डॉलर यूज करना है। अब गाइस मैं वो परम यूज नहीं करने वाला, मैं आपको डायरेक्टली एग्जीक्यूट के थ्रू बताता हूँ। And then by using execute, execute इस तरीके से मैं लिखता हूँ, सिंपली एग्जीक्यूट लिखा, this is it. And again यहाँ पे मुझे क्या करना है, स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज करने हैं, आईडी यूज कर लेता हूँ, आईडी नम, ठीक है, कॉमा दे देता हूँ एंड then अगेन एक और आईडी ले लेता हूँ, that is name, this is it. अब मुझे बस यहाँ पे वो आईडी नंबर जो है वो पास कर देना है। सो इस तरीके से मैं लिखता हूँ equal to let's say one and यहाँ पे जो भी नेम है यूजर का उसको मैं लिख देता हूँ लेट्स से गाइस अभी जस्ट मैंने बहादुर जो सेलेक्ट किया था और वो बहादुर तो हो ही नहीं सकता, आईडी नंबर क्या है उसका नाइन, ठीक है। तो यहाँ पे चल के इसको मैं कर देता हूँ nine, control S save guys, execute हो चुका है। एंड आपको मेक श्योर करना है कि जब आपका ये एग्जीक्यूट हो गया ना तो ये फ्री में तो <laughs> आपको दिखेगा नहीं। तो अभी तक हमने एक चीज़ नहीं देखा था, that is while loop and for each loop. मैं गाइस आई थिंक वो मैं आपको बताने भूल गया, लेकिन ठीक है अब मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, इसको फेच करना है। सो मैं एक काम करता हूँ, इसको एक वेरिएबल में पास कर देता हूँ दैट इज रिजल्ट करके, ठीक है। ऑल राइट गाइस, इसको नहीं, इसको रहने देता हूँ। अब यहाँ पे एक रिजल्ट करके एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ इस स्टेटमेंट में, हमारा ये जो स्टेटमेंट जो हम करते आ रहे हैं, मैं सिंपली फेच को कॉल कर रहा हूँ एंड मैंने आपको ऑलरेडी दिखा चुका है कि फेच हम कौन सा यूज़ करने वाले F E T C S fetch जो ऑब्जेक्ट है, क्योंकि ऊपर ऑलरेडी लिखा है। सो सिंपली अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, एको लिखता हूँ एंड डॉलर रिजल्ट लिखता हूँ एंड हमें मालूम है, एक सेकेंड, इस तरीके से मुझे यहाँ पे नेम लिखना है, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ गाइस, इस तरीके से अगर मैं लिखूंगा ना तो मुझे मेरे को बहादुर दिखा, एक सेकेंड। सो गाइस आप देख सकते हो कि एरर दिखाई दे रहा है, एरर भी नहीं, एक नोटिस है, trying to get property name of non object, मतलब वैसा नेम ऑल राइट, ये बहादुर है, ठीक है गाइस आप देख सकते हो स्पेलिंग रॉन्ग हो गया था। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, वापस इसको अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, बूम गाइस आप देख सकते हो मुझे बहादुर मिल गया। सिंपल इसी तरीके से गाइस आप चाहे तो इसको कॉन्केटिनेट कर सकते हो एंड यहाँ पे इस तरीके से लिख सकते हो that is my name is, ठीक है, my name is this is it, concatenate कर दो एंड यहाँ पे भी आप इसको अगेन कॉन्केटिनेट करके यहाँ पे लिख दो एंड I am dash, यहाँ पे अगेन कॉन्केटिनेट करके गाइस आप वापस से डॉलर रिजल्ट को कॉल कर सकते हो। इस तरीके से आपको एज लिख देना है उसका, कॉन्केटिनेट करके वापस सिंगल कोट के अंदर एंड then old लिख दो सिंपल, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, I hope सब कुछ सही है। Yes this is it, my name is Bahadur and I am 16 years old. Simple इस तरीके से आप कर सकते थे। सो गाइस अब आ, मैं क्या काम करता हूँ कि इन दोनों को मैं फिलहाल के लिए कमेंट आउट कर देता हूँ, क्योंकि मुझे अब मल्टीपल वैल्यूज़ को अगर दिखाना हो, you know मेरे टेबल में जितने भी डेटा उन सबको दिखाना हो तो मुझे उसको हटाना ही पड़ेगा। कोई कंडीशन नहीं रखता हूँ मैं, एग्जीक्यूट एज it is लिख देता हूँ, इसको भी सिंपल फेच लिख देता हूँ यहाँ पे। अभी देखो यहाँ पे मैं चलता हूँ, अब मुझे वाइल लूप यूज़ करता हूँ मैं, वाइल, ठीक है, वाइल ये जो भी है मेरा रिजल्ट इसको मैं करता हूँ कॉपी एंड यहाँ पे पास कर देता हूँ। ये हमने समझा था, you know जैसे हम क्या करते थे MySQL में MySQL underscore fetch underscore SOS लिखते थे या एरे लिखते थे। यहाँ पे सिंपल अभी मुझे क्या करना है, एको मेरे जितने भी डॉलर रिजल्ट, एक काम कर सकता हूँ मैं, that is इसको मैं डायरेक्टली कॉपी कर लेता हूँ, ये एको जो हमने लिखा था कॉपी एंड यहाँ पे paste and this is it guys. जब तक मुझे रिजल्ट में <laughs> मुझे जब I mean जितने मेरे रिजल्ट है जब तक खत्म नहीं हो जाता ना, ये एको बार बार चलता रहेगा। एंड मैं एक काम करना चाहूँगा, लास्ट में बी आर टैग दे देता हूँ मैं, ताकि एक आ, नीचे आ जाए। So three two one and boom guys, देखो my name is Vinod, I am 16 years old, my name is Thapa, I am 17 years old and last में मेरा था my name is Bahadur and I am 16 years old. तो गाइस इस तरीके से आप आपका ये जो टेबल है इसमें जितने भी रिकॉर्ड्स है उन सबको आप फैच कर सकते हो इस तरीके से by simply using while loop. अब मैं आपको बताता हूँ, we have a for each loop also, ठीक है, फॉर ईच लूप भी है जिसका आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन आ, आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, इसको मैं कॉपी करता हूँ फिलहाल, तो यहाँ पे पेस्ट आउट कर देता हूँ, इसको हटा देता हूँ, वाइल लूप नीचे फिलहाल अभी। तो ये जो आप फॉर ईच यूज़ कर रहे हो ना, फॉर ईच आपको मालूम है गाइस, फॉर ईच बनाया गया था एरे को इटरेट करने के लिए, ठीक है, एरे की वैल्यू को पाने के लिए बेसिकली। सो फॉर ईच आपका ये जो भी रिजल्ट है, रिजल्ट को मैं एज अ वैल्यू मानना चाहूँगा, as a value simple, and इस वैल्यू को मैं सिंपल इसको कॉपी कर लेता हूँ, एक सेकेंड, कॉपी करना था मुझे तो All right, control Z all right, ठीक है, copy and then paste, echo को यहाँ से रखता हूँ और ये जो मेरा रिजल्ट है ना, रिजल्ट के बदले अब मुझे सिंपली लिखना है V A L val, simple इस तरीके से। कंट्रोल एस सेव अगर मैं करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो मुझे एरर आने वाला है। क्यों? Trying to get property name of non object. Non object पता है क्यों बोल रहा है? क्योंकि ये एरे के लिए बनाया है और ये जो तरीका होता है ये यूज होता है फॉर ऑब्जेक्ट, तो एरे एंड ऑब्जेक्ट में तो डिफरेंस होगा ना। सो, ये हटा दो, यहाँ पे आप इस तरीके से, इस तरीके से आपको करना पड़ेगा फिर यहाँ पे, ठीक है। सेम गोज विथ एज, आपको इसको आप ब्रैकेट के अंदर एक सिंगल कोट्स, क्योंकि बाहर हमने ऑलरेडी डबल कोट्स यूज किया हुआ है, फिर भी अगर ना आए तो फिर देख सकते हैं, देखो अनएक्सपेक्टेड एरर ये। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो हमें एक एरर दिखाई दे रहा है, बेसिकली एक पार्स एरर दिखाई दे रहा है, that is unexpected semicolon expecting ये नेम एज। आप देख सकते हो गाइस एज के <laughs> एज के अंदर है ये यार, हाँ, नेम के अंदर मुझे इस तरीके से देना है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ रिफ्रेश, एंड आप देख सकते हो guys object illegal string object ये वो। सो गाइस अब इस प्रॉब्लम से हम कैसे डील कर सकते हैं, बेसिकली एक वार्निंग है, ठीक है। आप देख सकते हो वैल्यू तो आ रहा है my name is one and one, her my name is V, and basically हमें एक वैल्यू आ रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा गाइस, हम यूज कर रहे हैं क्या, फेच ऑब्जेक्ट, और ये जो तरीका है फॉर ईच, ये एरे के लिए काम करता है, ये तरीका भी एरे के लिए। तो आप गाइस you know override भी कर सकते हो। यहाँ पे आप सिंपली वापस लिख दीजिए PDO, इस तरीके से फेच, आप लिख दीजिए अंडरस्कोर एंड then आप लिख दीजिए A S S O C. So guys control S save करता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ गाइस, आप देखोगे फिर भी हमें सेम एरर आ रहा है। तो अब मैं आपको बताना चाहूंगा अगेन फिर से कि ये आप देख सकते हो हम क्या कर रहे हैं, फेच कर रहे हैं एंड हम ये किसके साथ डील कर रहे हैं, एरे के साथ, एंड हम कितने वैल्यूज को एक्सपेक्ट करें, मल्टीपल, मतलब बहुत सारे रोज हमें मिलने वाले। तो सिर्फ फेच से काम नहीं चलेगा। वन मोर टाइम आप देख सकते हो मेरे यहाँ पे मैंने लिखा हुआ फेच वर्सेस फेच ऑल। तो गाइस अब यहाँ पे आपको A L L basically camel case में है, ए कैपिटल है, फेच ऑल लिखना है, फेच नहीं सिर्फ फेच ऑल लिखना है, ठीक है। एरे जब आप ऑब्जेक्ट के साथ डील कर रहे थे वो काम कर रहा था, बट अगर आप इस तरीके से करोगे एरे, एरे के साथ तो you have to write fetch all. अब यहाँ पे अगर मैं करता हूँ रिफ्रेश, बूम गाइस आप देखो सेम वही आउटपुट आ रहा है जो हमें ऑब्जेक्ट के साथ भी आ रहा था। तो इस तरीके से गाइस आपका while loop and for each loop use होता है, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो मैंने इसको भी कमेंट आउट कर दिया, तो हमने सेलेक्ट भी देख लिया, राइट। तो एक काम करता हूँ गाइस, ये जो पार्ट है इसको मैं कंप्लीटली डिलीट ही कर देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए। अब हमारे दो चीज बच गए, that is update query and then delete. हमने कर्ड में इंसर्ट देख लिया, सेलेक्ट देख लिया, सेलेक्ट में मैंने आपको for each and while loop दोनों दिखाया। Now we have update and then delete. And let's say guys update बहुत सिंपल है। Let's say मुझे एक आईडी है, ठीक है, जिसकी वैल्यू है वन एंड then, uh, ठीक है वन नहीं, जिसकी वैल्यू है फोर। अब मुझे कोई आइडिया नहीं कि आईडी नंबर फोर पे क्या है, तो इसको मैं डॉलर लिख देता हूँ वेरिएबल, एंड एक नेम चाहिए कि आईडी नंबर फोर पे जो भी नाम हो उसको मैं चेंज करना चाहूँगा विनोद थापा में, ठीक है, इस तरीके से उसको मैं चेंज करके विनोद थापा लिखना चाहूँगा।
Simple and update query बहुत सिंपल है गाइस, इस तरीके से आपको लिखना है अपडेट क्वेरी इक्वल टू, देखो आपको कैसे लिखना है। So update query double quotes के अंदर गाइस आपको सिंपली लिखना है अपडेट एंड then आपको जो भी आपका टेबल का नाम है that is students T A B L E S update आपका टेबल का नाम एंड then set, आपको क्या सेट करना है, मुझे नेम सेट करना है और उस नेम के बदले गाइस मैं अगेन पोजिशन नेम्ड पैरामीटर का यूज करने वाला हूँ दैट is name. Simple आप देख सकते हैं एंड आप समझ चुके हो कैसे हो रहा है। Where where clause where ID is equal to again named parameter, simple इस तरीके से मैंने आईडी पास कर दिया। एंड आपको मालूम है गाइस अगेन मेरा जो ऑब्जेक्ट था that is डीबीकॉन, उसके साथ हम इस ऑब्जेक्ट ऑपरेटर को यूज़ कर रहे हैं एंड मैं यहाँ पे सिंपली प्रिपेयर स्टेटमेंट लिख देता हूँ, इस तरीके से प्रिपेयर कर दूंगा, ठीक है। सिंपली यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अपडेट क्वेरी, इस तरीके से अपडेट क्वेरी परफेक्ट। एंड हर बार की तरह गाइस इसको मैं एक वेरिएबल में पास कर देता हूँ, इस तरीके से स्टोर कर लेता हूँ। एंड अब बेसिकली है तो ये एक वेरिएबल, लेकिन we have मतलब हम इसको भी एक ऑब्जेक्ट की तरह यूज़ कर सकते हैं। एंड मैं एग्जीक्यूट मेथड को कॉल कर लेता हूँ, एग्जीक्यूट, एंड हमने बेसिकली दो named parameter that is named and ID. अब आपको पहले आईडी नहीं, आपको नेम पहले लिखना होगा। जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग को क्लियर दिखाई दे। अब यहाँ पे मैं चलता हूँ, that is name. Again guys आपको ये ऑपरेटर यूज़ करना है, डबल एरो ऑपरेटर यूज़ करके यहाँ पे आपको सिंपली नेम पास कर देना है, आपको एक कॉमा देना है and then again single quote के अंदर आपको ID and again double arrow operator के बाद यहाँ पे आपको पास कर देना है वो आईडी वाली जो भी आपकी वेरिएबल है। This is it, control S save करना है। आपका ये हो चुका, बस we have to make sure कि आईडी नंबर फोर पे विनोद थापा हुआ या नहीं। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, आईडी नंबर फोर क्या है, थापा टेक्निकल है, ठीक है। यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ गाइस, कुछ हमें दिखाई तो देगा नहीं क्योंकि हमने कुछ लिखा नहीं, लेकिन अगर आप मैं आईडी नंबर फोर पे चलता हूँ एंड आप सो गाइस आप देख सकते हो कि एक्चुअल में वो अपडेट नहीं हुआ, अभी भी वो थापा टेक्निकली है तो। एंड अगर मैं आपको यहाँ पे ले चलूँ तो यहाँ पे कोई एरर भी नहीं दिखा रहा, जबकि हमने कैच ब्लॉक भी यूज़ किया हुआ है। So one more time update S T U D E N T S T A, एक सेकेंड, टेबल्स है या टेबल है ये, टेबल गाइस यहाँ पे एक एक्स्ट्रा एस आ गया, इसको हटा फिर <laughs> देखा इस, क्योंकि कंट्रोल एस सेव करते समय एक्स्ट्रा एस you know उसमें एड अटैच हो जा रहा था। तो अभी मैं चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, मैंने वो एक एक्स्ट्रा एस को मैंने हटा दिया। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ फोर्थ पे एंड बूम गाइस आप देख सकते हो फोर्थ पे now we have Vinod Thapa, जो जस्ट अभी मैंने यहाँ से किया था अपडेट। दिस इज इट, हमारा अपडेट हो गया है। एंड let's say guys मैं इसी को ही रखता हूँ, ठीक है, डिलीट करता हूँ। अब मुझे लास्ट हमारा एक चीज रह गया दैट इज डिलीट की क्वेरी एंड ये नेम भी मुझे नीचे। लेट्स से गाइस अभी जो हमने अपडेट किया था रो नंबर फोर, उसको मैं डिलीट करना चाहता हूँ, उसको कैसे करूंगा, और डिलीट लिखता हूँ इस तरीके से, डिलीट की query equal to double quotes में चलता हूँ। गाइस डिलीट की क्वेरी भी बहुत ज़्यादा simple, you have to simply write delete, ठीक है, इस तरीके से डिलीट फ्रॉम किस टेबल से, अगेन आपको वो स्पेलिंग फिर से सही लिखना, ना कि पहले की तरह हो जाए students table, delete from students table लिखने की जरूरत नहीं, सिंपली स्टूडेंट टेबल का नाम हो ये पहले से ही है। वेयर आपको लिखना वेयर आईडी। अब गाइस इसको मैं आपको पोजिशनल I mean या पोजिशनल पैरामीटर से करके दिखाता हूँ, ठीक है।
Equal to directly question mark, this is it. यहाँ पे मैं चलता हूँ क्योंकि हमने बहुत नेम पैरामीटर देख लिया, ठीक है। अब क्या करना है, अगेन आपका जो मेन uh, आपका जो ऑब्जेक्ट है डीबीकॉन ऑब्जेक्ट पैरामीटर, uh, मैं यहाँ पे prepare statement I mean prepare जो मेथड है उसको कॉल कर लेता हूँ एंड सिंपली इसको कर देता हूँ pass delete query, this is it. And simply एक सेकेंड, डायरेक्टली मैं कर नहीं सकता, मुझे एक वेरिएबल में इसको स्टोर करके रखना ही पड़ेगा। Statement equal to this is it, यहाँ पे चलता हूँ, इस स्टेटमेंट के थ्रू मैं अपने एग्जीक्यूट मेथड को कॉल कर लेता हूँ। एग्जीक्यूट, सिंपली एग्जीक्यूट के अंदर गाइस मैं क्या कर रहा हूँ, बेसिकली मैंने क्या यूज़ किया है, पोजिशनल पैरामीटर, राइट। तो स्क्वायर ब्रैकेट्स मुझे कुछ नहीं करना, डायरेक्टली वो आईडी पास कर देना जो कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। This is it, control S save करता हूँ गाइस। अभी ये जो फोर्थ वाला है वो हमारा डिलीट हो जाएगा। So three two and then one boom guys, आप देख सकते हो one two three and then यहाँ पे आप देख सकते हो फोर तो है ही नहीं, फाइव सिक्स सेवन मतलब फोर हमारा डिलीट हो गया। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड I really hope आपको वीडियो पसंद आएगा, जहां हमने ऑलमोस्ट सब कुछ देखा, हालांकि कंप्लीट नहीं देखा लेकिन फिर भी एटलीस्ट इतना देखा कि आपको पता तो चल गया होगा कि किस तरीके से आप कनेक्शन कर सकते हो, इंसर्ट क्वेरी कैसे यूज करना है, where clause, for each loop लगाना, then you know हमने देखे कि प्रीपेड स्टेटमेंट जो मेन है वो कैसे हम कर सकते थे, मल्टीपल इंसर्ट किया, कर्ड ऑपरेशंस देखा, फेच वर्सेस फेच ऑल देखा, नेम्ड प्लेस होल्डर देखा, पोजिशनल प्लेस होल्डर देखा, बाइंड परम देखा, हमने किस तरीके से कर सकते थे, मल्टीपल इंसर्शन देखे, दोनों अलग अलग तरीके से देखे, हमने समझा what is double arrow operator क्या होता है, ऑब्जेक्ट ऑपरेटर क्या होता है, स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर तक हमने देखा। So this is it guys, and one more time ये सारे के सारे कोड मेरे वेबसाइट आप देख सकते हो ऑलरेडी अवेलेबल, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। एंड गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए। एंड अभी तक अगर आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देता है, उसको हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.